Hello everyone, welcome to Skill IQ. Skill IQ में आपका स्वागत है। तो हम कर रहे थे हमारे ब्लैक बुक से वोकैब, और ये वोकैब के लिए कौन सा पार्ट है, नाइन्थ पार्ट है, जिसमें हम OWS यानी कि वन वर्ड सब्सटीट्यूशंस कर रहे हैं। आ, चलिए देखते हैं 401 से लेके 450 तक। ओके, इसी तरीके से ये कारवां चलता रहेगा। तो 401 से स्टार्ट करते हैं, ये रहा। तो यहाँ पे है to give one's authority to another, उसको डेलीगेट बोलते हैं। सबसे पहले बात तो इसका पार्ट ऑफ स्पीच जो होता है वो क्या होता है, वर्ब होता है। डेलीगेटेड, डेलीगेटेड इसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होता है। अथॉरिटी देना किसी दूसरे को, ठीक है, आ, वो उसका क्या बन जाता है फिर, प्रतिनिधि, यानी कि डेलीगेट करता है वो उस चीज़ को। Okay, slow and careful moment और थॉट, उसको डेलिब्रेशन बोलते हैं। R A T I O N एक प्रोसेस है, नाउन वर्ड है, यानी कि डेलिब्रेशन करके, स्लो एंड केयरफुल मोमेंट और थॉट, मतलब बिल्कुल सोच समझ के कोई चीज़ करना। डेलिब्रेशन मतलब बिल्कुल सोच समझ के कोई चीज़ करना, कोई कदम उठाना। एन ओमिशन ऑफ ड्यूटी, उसको डेलिक्वेंसी बोलते हैं। डेलिक्वेंसी स्पेलिंग के हिसाब से भी इम्पोर्टेंट वर्ड है। और ओमिशन ऑफ ड्यूटी मतलब क्या है कि जो भी आपका कर्तव्य है, जो भी आपकी ड्यूटी है, आप उससे थोड़ा सा हट के चीज़ करते हो, यानी कि आप अपने कर्तव्य से हट जाते हो, यानी कि कर्तव्य में चूक कर देते हो, तो आपने क्या कर दिया है, डेलिक्वेंसी कर दिया है। D E L I N Q U E N C Y, delinquency, spelling test के हिसाब से इम्पोर्टेंट वर्ड है। नेक्स्ट है a young person tending to commit crime, particularly minor crime, मतलब छोटा मोटा कोई आपने क्राइम कर दिया है उसको डेलिक्वेंट कह सकते हैं। ऊपर वाले वर्ड से आप इसको रिलेट कर सकते हो। और ये एक एडजेक्टिव वर्ड है, मतलब क्वालिटी को बताएगा, ये आपकी आपराधिक क्वालिटी के बारे में बात करेगा। Before become, sorry become liquid typically during decomposition, deliquize, deliquize ये वर्ब होता है। Deliquesced, deliquesced second and third form होता है। लिक्विड बन जाना, स्पेशली जब डीकम्पोजिशन किया जा रहा हो या डीकम्पोजिशन की जो प्रोसेस है वो हो रही हो, गलने या सड़ने को डीकम्पोजिशन बोलते हैं, ठीक है, गलने या सड़ने को डीकम्पोजिशन बोलते हैं। जब आप लिक्विड बना रहे हैं या बन रहा है उस समय, तो डेलिक्वेंस हो रहा है। क्या हो रहा है, पिघल रही है वो चीज़, या फिर वो चीज़ क्या हो रही है, गल रही है। उसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा क्या है, A disturbed state of mind caused by an illness, उसको डेलीरियम बोलते हैं। Delirium, D E L L I R I U M, delirium. Delirium में क्या होता है कि जब भी मान लो हम बीमार हैं, ओके, हम बीमार हैं तो ज्वर का मतलब बीमार होता है, बुखार जिसको आप बोलते हो, ज्वर बोलते हैं उसको साइंस की लैंग्वेज में, तो हिंदी में जब उसको लिखते हैं, ओके। <clears throat> तो आप एक ऐसी मेंटल स्टेट में हो जब आपका दिमाग जो है ना किस तरीके से है, मतलब बीमार है एक तरीके से और डिस्टर्ब्ड आप महसूस कर रहे हो, तो आप जो है कैसी सिचुएशन में हो, किस प्रकार की सिचुएशन में हो, delirium, okay, delirium. Next, a political leader appealing to popular desires and prejudices. सबसे पहले प्रीजुडिसेस का मतलब देखें यहाँ पे क्या होता है। प्रीजुडिस का मतलब होता है, सबसे पहले तो ये नाउन वर्ड होता है, इसका मतलब होता है पक्षपात, या फिर आप कह सकते हैं हानि कह सकते हैं, या फिर आप पूर्व धारणा भी आप इसको कह सकते हैं, ठीक है। पक्षपात, हानि या फिर पूर्व धारणा कह सकते हैं आप इसको। एक पॉलिटिकल जो लीडर होता है वो अपील करता है किसी भी पॉपुलर डिज़ायर के लिए या फिर प्रेजुडिस के लिए, मतलब एक जो है एक तरीके से आप को ये बताएगा कि आगे आने वाले समय में इस तरीके से हो सकता है, ये दिक्कत हो सकती है, ये दिक्कत हो सकती है, आप मेरे साथ लगिए, ये करिए, वो करिए, तो वो आपको क्या कर रहा है, डेमोगोग है वो एक पर्सन, वो क्या कर रहा है आपको आ, मतलब वो आपको कन्विंस कर रहा है कि आप उसकी बात को माने, और वो एक डेमोगोग है, मतलब वो जनोत्तेजक नेता है, वो एक ऐसा लीडर है जो क्या करता है, आपको प्रोत्साहित करता है उसकी तरफ लगने के लिए। डेमोगोग मीनिंग भी समझ में नहीं आएगा अगर हम पेपर में बैठे होंगे तो। अगर नहीं बात सच लग रही तो कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे बता दो अपने विचार। A system of government in which all the people of a country can vote to elect their representatives, उसको डेमोक्रेसी बोलते हैं जो कि अपने कंट्री में है। The state of population and its dynamics, उसको डेमोग्राफी बोलते हैं। ये प्रोसेस होती है जनसांख्यिकी इसको कहते हैं, ठीक है, जिसमें जो है लोगों की जो जनसंख्या होती है किसी भी पर्टिकुलर कंट्री, एरिया, स्टेट जो भी आप कहें, उसके बारे में उसकी स्टडी करना और उसके क्या-क्या मतलब क्या चल रहा है, कितनी मतलब रोज़गार कितना है, शिक्षा, एजुकेशन, इन सब चीज़ों के बारे में मतलब डिस्कशन किया जाता है। आलोयंस होम उसको डेन बोलते हैं। टेक अवे और alter, alter the natural qualities of, उसको डीनेचर बोलते हैं। डिनेचर्ड, डिनेचर्ड इसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होता है, ठीक है। अब यहाँ पे एक वर्ड है डीनेचर। डीनेचर मतलब होता है विकृत करना, किसी चीज़ को तोड़ देना। Take away the natural qualities of मतलब तोड़ देना। अब यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है अल्टर, एक तो ये है और एक होता है अल्टार, ठीक है, ये दो वर्ड होते हैं, डब्ल्यू ओ सी की कैटेगरी में भी आते हैं ये वर्ड, वर्ड्स, अल्टर और अल्टार, है ना। अल्टर का मतलब क्या होता है, ये वर्ब होती है और इसका मतलब हो जाता है हेर फेर करना, बदलना, चेंज करना। ये होता है हमारा नाउन अल्टार। अल्टार का मतलब होता है किसी भी एक अक्षेत्र या स्थान के बारे में जब हम बात करते हैं, ओके, तो वो अल्टार होता है, ओके, है ना। तो ये चीज़ जो है जाननी बहुत ज़रूरी है। ये डब्ल्यू ओ सी का एक तरीके से पार्ट जो है रहता है। उसके बाद है हमारा आ, क्या होता है उसके बाद क्रिटिसाइज अनफेयरली, उसको डेनिग्रेट बोलते हैं। डेनिग्रेटेड, डेनिग्रेटेड उसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होता है। और डेनिग्रेट करना मतलब क्रिटिसाइज करना अनफेयरली। देखो क्रिटिसाइज करना बुरी बात नहीं होती है, क्रिटिसाइज को हिंदी में बोलते हैं आलोचना, ठीक है। आलोचना में क्या करता है कोई भी पर्टिकुलर पर्सन उसके नेगेटिव एंड पॉजिटिव दोनों पॉइंट्स को डिस्कस करता है। अब जनता देख लो किसको क्या चाहिए, ठीक है, वो उसका वो, वो, वो एक क्रिटिक पर्सन क्या करता है, क्रिटिसाइज करता है और उसका काम होता है उसके नेगेटिव एंड पॉजिटिव इफेक्ट्स को बताना। बट जब वो अनफेयरली करेगा तो वो डेनिग्रेट कर रहा है, वो सिर्फ बदनाम कर रहा है। अनफेयरली अगर वो कर रहा है तो अनफेयरली क्या करेगा वो, उसके सिर्फ नेगेटिव पॉइंट्स गिनाएगा, वो तो क्या करेगा वो। आ, उसके बाद है पोर्ट्रे इन वर्ड्स, उसको डिपिक्ट बोलते हैं। पोर्ट्रे पिक्चर होता है, चित्र होता है, उसका शब्दों में वर्णन करना, डिपिक्ट करना कहते हैं उसको। और ये वर्ब है तो डिपिक्टेड, डिपिक्टेड इसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होगा। A person who gives written testimony for the use, for use in a law court, उसको डिपोनेंट बोलते हैं। सबसे पहले टेस्टिमनी का मतलब समझना बहुत जरूरी है। टेस्टिमनी नाउन वर्ड होता है, इसका मतलब होता है शपथ पत्र। शपथ पत्र, जब गवाही कह लो आप इसको एक तरीके से, ठीक है। और आप क्या कहोगे, बयान कह लो इसको, ठीक है, साक्ष्य कह लो इसको, ये सब आप टेस्टिमनी को कह सकते हो। उसके बाद डिपोनेंट क्या होता है, डिपोनेंट यही होता है टेस्टिमनी, ठीक है, गवाह या साक्ष्य, शपथ एक तरीके से आप कहें तो ये सब मतलब कह सकते हैं आप डिपोनेंट के, ओके। मोरली करप्ट, उसको डिप्रेव्ड बोलते हैं। डिप्रेव्ड एडजेक्टिव होता है और इसका मतलब भ्रष्ट कहेंगे आप डिप्रेव्ड का, ठीक है। वो मोरली बिल्कुल करप्ट हो चुका है, इससे ज़्यादा तो क्या गिरेगा, उसके अंदर नैतिकता नहीं है, इस तरीके की चीज़ें नहीं है। To feel and express strong disapproval, उसको डेप्रिशिएट बोलते हैं, डेप्रिकेट बोलते हैं, सॉरी डेप्रिशिएट नहीं, डेप्रिशिएट तो ये होता है किसी भी चीज़ का मूल्य कम करना, डेप्रिशिएट होता है, ओके। अगला ही आ गया डेप्रिशिएटेड, डेप्रिशिएटेड इसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होता है। डेप्रिकेट का मतलब क्या होता है? डेप्रिकेट का मतलब होता है विरोध करना, टू फील या फिर एक्सप्रेस स्ट्रॉन्ग डिसअप्रूवल, मतलब आप अपनी तरफ से क्या दिखा रहे हो, बिल्कुल भी आप उस चीज़ को सपोर्ट नहीं कर रहे हो, बिल्कुल भी फॉलो करने की आप अनुमति नहीं देते हो, तो आप क्या कर रहे हो, डेप्रिकेट कर रहे हो उस चीज़ को, विरोध कर रहे हो उस चीज़ का। To become less valuable over a period of time, उसको डेप्रिशिएट कहेंगे। इसमें दोनों तरीके से हो सकता है, इसमें नैतिक यानी कि मॉरली भी आप किसी चीज़ का मूल्य डाउन हो जाता है, किसी की वैल्यू डाउन हो जाती है, और पैसे के मामले में भी डेप्रिशिएट वर्ड यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है unable to think, think clearly because of a mental illness. आप डिरेंग्ड हो गए हैं, मतलब एडजेक्टिव वर्ड है डिरेंग्ड, और डिरेंग वैसे वर्ब होती है, डिरेंग्ड, डिरेंग्ड इसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होता है, बट यहाँ पे एडजेक्टिव वर्ड कहेंगे आप इसको। इसका मतलब आप एक तरीके से मेंटली आप उस सिचुएशन में नहीं हैं कि आप चीज़ों को जज कर सकते हैं, आप अपने आपको क्या कर सकते हैं, एक्सप्रेस कर सकते हैं अपने विचारों को, थॉट्स को, है ना। तो आप अनेबल हैं सोचने के मामले में और मेंटली आप जो है डिस्टर्ब्ड हैं एक तरीके से, ड्यू टू इलनेस हो सकता है या कोई भी ऐसी चीज़ जिसके कारण जो है आपका जो मेंटली आप अपने आप को फिट महसूस नहीं कर रही हैं। A person without a home, job या फिर प्रॉपर्टी, उसको डेरेलेक्ट बोलते हैं। D E R E L I C T, derelict. Derelict मतलब क्या होता है, ये भी एक एडजेक्टिव होता है, इसका मतलब आवारा व्यक्ति कहेंगे आप। आवारा ही हो गया वो, उसके पास बेचारे के पास जॉब नहीं है, कोई प्रॉपर्टी नहीं है, कोई घर नहीं है, तो वो डेरेलेक्ट पर्सन होता है। वैसे एक नेगेटिव वर्ड के रूप में आप इसको देखते हैं वैसे ज़्यादातर, बट मैं इसको एक पॉजिटिव वर्ड कहूँगा। क्यों कहूँगा? क्योंकि डेरेलेक्ट पर्सन किसी न किसी दूसरे पर्सन के कारण हो सकता है, कोई और बात भी हो सकती है, ज़रूरी नहीं है प्रत्येक डेरेलेक्ट पर्सन एक आवारा व्यक्ति होता है। देखो हिंदी में कितना गंदा मीनिंग है यार ये, है ना, है ना, आवारा व्यक्ति। आवारा व्यक्ति किसको, आवारा किसको कहते हैं यार, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप आवारा किसको कहेंगे, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए आप मुझे। उसके बाद है हमारा failing to discharge one's duty, उसको डेरिलेक्शन, डेरिलिक्शन बोलते हैं। नाउन वर्ड हो गया कर्तव्य का त्याग जिसने कर दिया है, अपने कर्तव्य का त्याग कर दिया है जिसने, ठीक है। डेरेलिक्ट क्या होता है और फिर टी आई ओ एन लग जाता है तो नाउन बन जाता है, मतलब उसने अपने, अपनी जो ड्यूटी है ना वो अच्छे तरीके से नहीं निभाई है, वो इसीलिए डेरिलिक्शन टाइप का पर्सन है।
उसके बाद हम बात करते हैं to, uh, to laugh at some something in a cruel way, उसको डिराइड बोलते हैं। डिराइड, डिराइड उसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म होता है। किसी का मजाक करना, है ना, बड़े गंदे तरीके से आप जो है किसी के ऊपर हँसते हैं, है ना, बहुत ज़्यादा गलत बात है। A doctor who studies and treats skin disease, उसको बोलते हैं डर्मेटोलॉजिस्ट, और जिस प्रोसेस के तहत वो इलाज करता है उसको डर्मेटोलॉजी बोलते हैं। अ, डर्मी, डर्मी, डर्मेटो ये जो है या डर्मेट एक तरीके से रिलेटेड टू स्किन होता है। The scientific, uh, study of skin disease उसको डर्मेटोलॉजी बोलते हैं, या उस, अ, चीज़ को या उस प्रोसेस को जिसके अनुसार एक डर्मेटोलॉजिस्ट जो है इलाज करता है उसको डर्मेटोलॉजी बोलते हैं। Logy means study. The abandonment of one's country और कॉज, उसको डिसर्शन बोलते हैं। परित्याग, छोड़ देता है जब कोई, या छोड़ देने की जो प्रोसेस होती है किसी व्यक्ति की, किसी कंट्री, अ, या फिर किसी भी, अ, चीज़ को, कॉज को, किसी भी कारण से कोई भी चीज़ जब छोड़ देता है कोई, डिसर्शन उसको बोलते हैं, उस प्रोसेस को, छोड़ने वाली प्रोसेस को। A person without money, food और other things necessary for life, उसको डेस्टिट्यूड बोलते हैं। एडजेक्टिव वर्ड होता है बदहाली, मतलब क्या है कि एक पर्सन है जिसके पास पैसे नहीं है, फूड नहीं है और दूसरी जो ज़रूरी चीज़ें होती हैं, रोटी, प-, कपड़ा, मकान जिसको आप बोलते हैं, वो जो है एक तरीके से डेस्टिट्यूट टाइप का पर्सन है। उसके पास, बेचारे के पास जो भी आवश्यक चीज़ें होती हैं जीने के लिए, जीवन जीने के लिए, वो चीज़ें उसके पास नहीं हैं। One who investigates and solves crimes, उसको डिटेक्टिव बोलते हैं, ज़्यादा मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। Uh, the action of discouraging an action और इवेंट थ्रू इंस्टिलिंग डाउट और फियर फॉर द कॉन्सिक्वेंसेज, उसको डेटरेंस बोलते हैं। डेटरेंस का मतलब होता है रुकावट डालना, बड़े अच्छे तरीके से समझ में नहीं आया होगा। एक ऐसा एक्शन जो क्या करता है, डिस्करेज करता है किसी भी एक्शन या फिर इवेंट को, किसके थ्रू, या हो, या तो डाउट हो सकता है या डर हो सकता है किसी भी घटना के घटने का, तो वो, वो डर जो है, वो एक्शन जो है वो क्या कहलाता है, वो डेटरेंस कहलाता है। मतलब एक तरीके से काम करने के अंदर बाधा डाल दी गई है किसी भी एक्सटर्नल पर्सन या थिंग्स या सिचुएशन के द्वारा। Showing a skillful use of, uh, underhand tactics to achieve goals, उसको डेवियस बोलते हैं। डेवियस मतलब एडजेक्टिव वर्ड होता है, इसका मतलब मूर्ख, धूर्त या फिर फुलिश पर्सन आप कह सकते हैं। ऐसी स्किल्स का यूज़ करना जो अंडरहैंड टैक्टिक्स है किसी भी गोल को अचीव करने के लिए, मतलब बेवकूफ़ी कर सकता है ऐसी, ऐसा पर्सन, बस डेवियस दे दिया, फूल देने की बजाय, ठीक है। फूल मतलब मूर्ख या डेवियस भी मूर्ख होता है। ये मतलब एक तरीके की, ये नाउन वर्ड होता है, ये एडजेक्टिव वर्ड है, मतलब ये क्वालिटी की बात कर रहा है, क्वालिटी बताता है, फुलिश है या क्या है, मतलब उस वे से मैं क्वालिटी की बात कर रहा हूँ, ठीक है। क्वालिटी मीन्स एडजेक्टिव से रिलेट, रिलेशन होता है मेरा, मतलब एडजेक्टिव को बताना चाहता हूँ मैं। Skillful with your hands, dexterous, या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि दोनों हाथों का एक तरीके से इस्तेमाल करने की जो स्किल होती है वो डेक्स्ट्रस पर्सन के पास होती है। एडजेक्टिव वर्ड है, ओ यू एस एंडिंग वर्ड है। Determine the nature of the disease, उसको डायग्नोस बोलते हैं। डायग्नोस वर्ड जो है आप नाउन के रूप में भी यूज़ करते हो और एक आप नहीं नाउन के रूप में भी, हाँ बिल्कुल करते हैं सेम स्पेलिंग को नाउन के रूप में यूज़, और आप जो है इसको वर्ब के रूप में भी यूज़ करते हो। जब वर्ब के रूप में यूज़ करोगे तो ई है इसके पीछे तो डी लगा दोगे सेकंड एंड थर्ड फॉर्म बनाने के लिए, ओके। और इसका मतलब डायग्नोस का मतलब क्या होता है, किसी भी जो डिजीज़ है उसके नेचर को जो है आप क्या कर लेते हो, डिटरमाइन कर लेते हो, जान लेते हो, पहचान लेते हो, okay. The process of deciding the nature of a disease by examination, और जब आप पूरी एग्जामिनेशन कर चुके हो तो डिटरमाइन कर चुके होते हो कि ये रोग जो है क्या है, उस प्रोसेस को डायग्नोसिस आप कहोगे, मतलब रोग की पहचान आपने कर ली है, और ये भी एक नाउन वर्ड होता है। A particular form of a language which is peculiar to a specific region. तो एक पर्टिकुलर फॉर्म जिस भी लैंग्वेज की बोली जाती है, जो भी वहाँ की मूल रूप से जो भी स्पेसिफिक किसी रीजन के अंदर बोली जाती है उसको डायलेक्ट बोलते हैं, बोली होती है वो वहाँ की, ठीक है। पेक्यूलर वैसे बिगड़ा हुआ या अजीब सा, अजीब सा कह सकते हैं आप, एक तरीके से ये कह सकते हैं पेक्यूलर के मतलब एडजेक्टिव वर्ड होता है ये peculiar, peculiar. Bitter and violent attack in words, उसको डाइब्रेट कहेंगे आप, डायब्रेट, सॉरी डायब्रेट नहीं, डायट्राइब। डायट्राइब का मतलब होगा आप जो है एक तरीके से आक्षेप, समझ में नहीं आया होगा ना, नाउन वर्ड होता है। आप ये कह सकते हैं, एक तो, एक तो कह सकते हैं आप निंदा करते हैं आप, या फिर कठोर शब्दों में आप कठोर शब्दों का इस्तेमाल करते हैं आप, ठीक है, कठोर शब्दों का प्रयोग करना मतलब कड़ी लैंग्वेज का प्रयोग करना, ओके, कड़ी भाषा का प्रयोग करना आप जो है डायट्राइब कहेंगे उसको, ठीक है, डायट्राइब, ओके। थोड़ा सा ध्यान रखना है इस बात का कि ये वर्ड क्या है। A ruler with total power over a country, typically one who has obtained control by force, उसको डिक्टेटर कहेंगे, जिसमें टोटल पावर एक रूलर के पास होती है, जो भी वो कहेगा वही कानून है। Giving orders in in a manner that permits no refusal, जिसका कोई uh, मतलब मना ही नहीं कर सकता, जिसको कोई डिक्टोरियल ऑर्डर्स होते हैं, मतलब डिक्टेटर डिक्टोरियल टाइप की जो है अनाउंसमेंट्स या रूल्स को जो है क्या करता है, इम्प्लीमेंट करता है, जनता के ऊपर। ओके, डिक्टोरियल एक एडजेक्टिव वर्ड होता है, तानाशाही आप इसका एग्जैक्ट हिंदी में मीनिंग कहेंगे, और डिक्टेटर जब आप नाउन बनाओगे इसका तो तानाशाह आप बनाओगे। Okay, a book giving meaning of various words उसको डिक्शनरी कहेंगे। Spread over a wide area और between a large number of people उसको डिफ्यूज कहेंगे। डिफ्यूज, डिफ्यूज का मतलब क्या होता है? वैसे किसी चीज़ को बंद करना डिफ्यूज होता है ना, एडजेक्टिव वर्ड है, इसका मतलब फैला हुआ, विस्तृत एक तरीके से आप कह सकते हो, ठीक है, डिफ्यूज करना उसको आप कहेंगे। Spread over a wide area और between a large number of people, या फिर बहुत सारे लोगों में फैली होना किसी बात का, या बहुत बड़े एरिया में जिस चीज़ के बारे में पता हो, जानते हो। A situation requiring a choice between between equally desirable alternatives और कन्फ्यूजन्स, उसको डायलेमा कहते हैं। डायलेमा मतलब कन्फ्यूजन या फिर दुविधा की समस्या कि व्हाट टू डू, मैं क्या करूं क्या ना करूं, नाउन वर्ड होता है। A dabbler in the art and literature, उसको डेली डायलेटेंट कहेंगे। स्पेलिंग बड़े ध्यान से देखना है, मस्त मोला, मौज मस्ती में रहने वाला, ठीक है। डैबलर, डैबलर क्या होता है? डैबलर मतलब शौकीन, शौकीन या फिर प्रेमी, ठीक है, प्रेमी या शौकीन। A dabbler in the art and literature, उसको डेलेटेंट कहते हैं। मस्त मोला है वो, आर्ट और लिटरेचर में मस्त रहता है, अपने तरीके से वो रहता है। ये सब चीज़ें आप इसके साथ जोड़ सकते हो। Showing care and effort in your work and duties, उसको डेलिजेंट बोलेंगे। डेलिजेंट का मतलब होता है, एक होता है इंडस्ट्रियस, इंडस्ट्रियस बड़ा अच्छा वर्ड है, एसएससी का काफ़ी फेवरेट रहा है और इसका मतलब मेहनती होता है। डेलिजेंट से मैं इसको जोड़ना चाहता हूँ और ये भी एक एडजेक्टिव वर्ड होता है। इरिस्टिबल इरिस्टिबल craving craving for alcohol drinks, उसको डिप्सोमनिया, मनिया मतलब शौकीन, किसी चीज़ का लत एक तरीके की। डिप्सोमनिया नाउन वर्ड है, शराब की लत, मतलब उस वो इस चीज़ के बिना रह ही नहीं सकता, अल्कोहल के बिना रह ही नहीं सकता, तो उसको डिप्सोमनिया है किसका? अल्कोहल का। ओके, मतलब डिप्सोमनिया ही अल्कोहल भी इसके अंदर आ गया डिप्सोमनिया में। ओके, शराब की लत। Book of names and address, उसको डायरेक्टरी बोलते हैं। A song sung in the past at a funeral for a dead person, funeral मतलब शव यात्रा, शव यात्रा, डेड बॉडी को जब लेके जाते हैं तो उसको डर्स बोलते हैं। ये नाउन वर्ड होता है हमारा, शोक गीत एक तरीके से डर्स होता है।
Okay, an act that has disastrous consequences, जिसके डिजास्ट्रस कॉन्सिक्वेंसेस निकल सकते हैं, वो डिजास्टर होता है, डिजास्टर में ही निकलेंगे डिजास्ट्रस कॉन्सिक्वेंसेस, भयानक परिणाम तो डिजास्टर में ही निकलेंगे, आपदा में ही निकलेंगे, ठीक है, मुसीबत में ही निकलेंगे, परेशानी में ही निकलेंगे। A heavy round plate of metal thrown by an athlete, उसको डिस्कस कहते हैं। डिस्कस गेम होता है ना एक, डिस्कस थ्रो, है ना, तो ये वही डिस्कस है। ओके, ये, ये वो वाला डिस्कस नहीं है, डिस्कस ये वो वाला डिस्कस नहीं है, सलाह वाला डिस्कस नहीं है, ये दोनों डिस्कस अलग-अलग है, प्रोनाउंसिएशन सेम है। और उसके बाद नेक्स्ट है the state of being deprived of a right और privilege, specially the right to vote, उसको डिसफ्रेंचाइज, डिसफ्रेंचाइजमेंट, डिसफ्रेंचाइजमेंट स्पेलिंग टेस्ट के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, स्पेलिंग ध्यान से करें इसका, वैसे मैं आपको, अ, याद भी करवा देता हूँ। डी आई एस डिस, उसके बाद एन फ्रेंचाइज और उस ये ई है लास्ट में, उसके बाद है मेंट, डिसएनफ्रेंचाइजमेंट। इसमें क्या होता है कि आप किसी को उसका मत यानी कि वोट का अधिकार से आप, अ, किसी का अधिकार छीन रहे हो या उससे उसका अधिकार, अ, एक तरीके से वंचित कर रहे हो उसको वोट के अधिकार से, उसको डिसएनफ्रेंचाइजमेंट बोलते हैं। प्रिविलेज का मतलब क्या होता है? प्रिविलेज जो है एक एडजेक्टिव, अ, अ, जो है वर्ड होता है, इसका मतलब होता है विशेषाधिकार, विशेषाधिकार, ठीक है, विशेषाधिकार। उसके बाद क्या है, an act that makes, uh, that makes feel morally bad और अशेम्ड, उसको डिसग्रेसफुल कहोगे आप, और इसका एंटोनियम आप ग्रेसफुल कहोगे, ठीक है। एफ यू एल लगा हुआ है तो एडजेक्टिव वर्ड है दोनों, ग्रेसफुल भी और डिसग्रेसफुल भी। ग्रेसफुल का मतलब होता है एक तरीके से शर्मनाक का उल्टा, मतलब ग्लोरी का पीरियड, एक तरीके से गर्व का पीरियड, ग्रेसफुल कहेंगे आप उसको, ठीक है। बट अशेम्ड, अ, का भी आप सिनोनियम दे सकते हो डिसग्रेसफुल, ओके। उसके बाद नेक्स्ट है forty eight, change the appearance to deceive और टू हाइड द आइडेंटिटी, उसको डिस्गाइज बोलते हैं। डिस्गाइज, अ, वर्ब है तो डिस्गाइज्ड, डिस्गाइज्ड इसका सेकंड एंड थर्ड फॉर्म है। Breakup into small parts as the result of impact और डिके, उसको डिसिन-, अ, डिसइंटीग्रेट कहेंगे। डिसइंटीग्रेट, इंटीग्रेट अगर डिस हटा दोगे इंटीग्रेट रखोगे तो एंटोनियम बन जाएगा। दोनों वर्ब्स का काम भी करते हैं, डिसइंटीग्रेट भी और इंटीग्रेट भी, और दोनों के साथ डी लगा दोगे, disintegrated, disintegrated second and third बनेगा, और integrated, integrated second and third बनेगा, ठीक है। एंटोनियम्स भी होते हैं एक दूसरे के। इंटीग्रेट करना मतलब जोड़ना और डिसइंटीग्रेट करना मतलब तोड़ना, ठीक है, और वो भी स्मॉल पीसेस में।
ब्रेकअप, ब्रेकअप जानते होंगे आप बड़े अच्छे तरीके से, किसी भी चीज़ का अलग होना, टूटना, ओके, बिछड़ाव, छुड़ाव, है ना, बड़े अच्छे तरीके से पता होगा यंग जनरेशन को ब्रेकअप, है ना, बड़े अच्छे तरीके से यूज करते हैं इस वर्ड को। लास्ट होगा आज का, causing a mood of gloom और डिप्रेशन। ग्लूम का मतलब मानसिक परेशानी, डिप्रेशन का मतलब भी मानसिक परेशानी, और डिसमल का मतलब भी मानसिक परेशानी। तीनों एक दूसरे के सिनोनिम्स और तीनों के तीनों ही एडजेक्टिव होते हैं। तीनों, अ, बता ही दिया मैंने आपको, निराशापूर्ण, अ, यहाँ पे ऐसे लगा लीजिए ऊ की मात्रा, अ, ये जो है मानसिक परेशानी को बताता है हमारी। ओके, आज के लिए सिर्फ इतना ही, 450 तक कंप्लीट। नेक्स्ट वीडियो होगी 451 से लेके 500 तक, जो कि टेंथ पार्ट होगा इस सीरीज़ का। तो ये सीरीज़ आपको कैसी लगती है, आप फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं, Skill IQ Education, ठीक है, उसको शेयर कर सकते हैं, वहाँ पे फॉलोअर्स लेके आ सकते हैं, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी। थ्री के के आसपास हैं, बिल्कुल आसपास हैं थ्री के के। हालाँकि ये भी हो सकता है कि जब तक ये वीडियो आप देखें, क्योंकि at the time of recording this video, uh, three ninety नहीं सॉरी, uh, टू नाइन नाइन टू इतने सब्सक्राइबर हैं, two thousand nine hundred ninety two eight subscriber तब तक हो सकता है आ भी जाए, और नहीं भी आए तो थ्री के आपको, अ, पॉसिबल है, दिखेगा पॉसिबली। हम उस चीज़ को सेलिब्रेट करेंगे, क्योंकि every step we want to celebrate, क्योंकि हम, हमारे लिए अचीवमेंट है ये, प्रत्येक स्टेप हमारे लिए अचीवमेंट होता है और उसको एक अचीवमेंट के तौर पे आपको सेलिब्रेट करना होता है। It is very important for us and our journey. Okay, तो thanks for watching, thank you so much, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.